ख्वाइसों का कैदी हूँ मैं, मुझे हकीकिते सजा देती हैं, आसान चीजों का सौक नहीं, मुझे मुस्किले मजा देती हैं मुझे मुस्किले मजा देती हैं, इसी के साथ हम लोग पढ़ने वाले हैं, अपनी क्लास नमबर नाइन, अपनी मैत की जो क्लास नमबर नाइन है, इसमें हम सीखेंगे और आपको सीखाएंगे, क्या शून्यों की संक्या ग्यात करना है, किसकी संक्या, शून्यों की, numbers of zero, कई संक्याएं दी होंगी, उनका आपस में गुणा के रूप में, फिर पूछा जाएगा कि इनके गुलन फल के अंत में कितने जीरों होंगे, कितने सून होंगे, आप कहेंगे, अरे, ये चीजें तो हम अभी तक जानते नहीं, बिलकुल नहीं जानते, कोई चिंता की बात नही हैं, क्योंकि आपको बिलकुल बेसिक से, बिलकुल आसान सब्दों में सिखाने वाले हैं, आप यदि 40-45 मिनट डट के बैठते हैं, तो निश्चत तोर पे ये 40-45 मिनट देने के बाद, आप महसूस करेंगे कि ये सर, ये 40 मिनट हमने दिये, तो इनका मुझे बहुत ये 40 मिनट हमारे 400 मिनट के बरावर लाब देके गए, बिलकुल, यदि आप पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं तो, और यदि आप बक्वासी हैं, फालतू की रील्स में समय बिताने वाले हैं, फालतू के बेक्ती हैं, असली कॉम्प्टेटर नहीं हैं, तो कोई फर्क नहीं पढ़ता है, रील्स देखिए, कोई, उसी में मज़ा लीजीए, देखिए, तो हम लोग पढ़ते हैं, शुन्यों की संक्या गयात करना नम्बर ओफ जीरो, कैसी कि Radio's, तो, सीधे सीधे हम बात करेंगे, नमबर सॉब जीरो, जैसे कैसे सवाल आने वाले हैं, आपके मन में प 35, 712, 286, 555, 914 हम कहें इन सब के गुणन फल के अंत में कितने जीरो होंगे हम आप से पूछेंगे या पेपर में सवाल आप से पूछेंगे कि इन सब के गुणन फल के अंत में कितने जीरो होंगे तो आप सोचेंगे कि क्या सर गुणा करेंगे तो बिल्कुल आपको गुणा करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है आपको वही तरीका सिखाने वाले हैं कि आप देखके ही पहचान जाएंगे कि इन सब का गुणा करा जाएगा तो लाश्ट में कितने जीरो मिलने वाले हैं आप तुरंट वता देंगे चलो आओ सीखते हैं कॉंसेप्ट को देखो इसको जानने से पहले एक बात हमारी समझ लो क्या बात क्या कि हम एक का दो का तीन का चार का छे का साथ का आठ का नो का इनका आपस में गुड़ा करें तो क्या हमें कोई लाश्ट में जीरो मिलेगी आप कहोगे सर जी गुड़ा कैसी करें पहले तो गुड़ा ही कर लो गुड़ा दो एकम दो दुत्ती चे चेचचो को 24 24 और फिर इनका करेंगे जो भी करेंगे तो विटा आपको लाश्ट में कोई जीरो नहीं मिलेगे देख लो करके यहां तक तो आपका 24 हो गया यह आपका 42 हो गया और यह आपका 22 हो गया खेरा बित्ता मुश्किल गुणा मैं भी नहीं कर सकता लेकिन फिर इतना बता दू कि इन सबसे आपको लाश्ट में अंत में कोई जीरो मिलने वाला नहीं है आप सोचेंगे सर कोई भी अंक, कोई भी संक्या नो तक का कोई भी अंक गुणा किया गया कोई भी संक्या का गुणा किया गया जीरो ही नहीं मिला? नहीं मिला क्यों नहीं मिला क्यों नहीं मिला क्योंकि इसमें कहीं पांच नहीं आया इसका मतलब सर जी क्या जीरो बनाने में पांच का रोल है पांच महत पूर है ये तो नहीं कह सकते भाई कि जीरो बनाने में पांच ही महत पूर है क्यों? क्योंकि देखो 15 गुणह 13 गुणह 7 आपको बताऊ क्या गुणहँ में 0 मिलेगा मैं कहूंगर इसमें भी 0 नहीं मिलेगा जबकि इसमें तो 5 बैठा है 5 बैठा पिर क्यों नहीं मिला 5 का रॉल होता केले to 5 तो बैठा था 15 में वो 7 जीरो मिल जाना चाहिए तो 5 का भी रॉल नहीं है लेकिन सच बात मानिये इसमें रॉल दो चीजों का है 5 का भी है और 2 का भी है किसका किसका है 0 कौन बनाता है 0 दो लोग मिलके बनाते हैं 5 और 1 0 बनाते है कौन 2 क्योंकि 5 दूनी 10 देखो 0 बन गया एक जिरो मिल गया लास्ट में समझ गए जिरो कौन देता है पांच और दो दो तुम्हें कहां कहां मिल सकता है दो तुम्हें मिल सकता दो में और दो कहां मिलता चार में दो कहां मिलता छे में और दो कहां मिलता आठ में इन में दो बैठा होता क्योंकि दो की जगा दो, चार में तो दो बार दो मिल जाते हैं और छे में दो मिलता है, तीन मिलता है, और आठ में तीन बार दो मिल जाते हैं तो जिन संक्याओं में दो मिलते हैं, वो संक्याओं होनी चाहिए और जिन में पांच मिलते हैं पांच कहां मिलते हैं दस में पांच मिलते हैं दो पांच और आपका पंद्रे हो तो पंद्रे में भी पांच मिलते हैं पांच देते हैं यानि कि जीरो बनाने में उन संख्याओं का रॉल है जिन में दो भी मौजूद हो पांच भी मौजूद हो क्योंकि जीरो कौन देता है जीरो दो देता है और जीरो पांच देता है अब बात आगे बढ़ती है ये कुश्चन है पहला इसमें हमें जैसे पता करनी है कि इनका गुणा किया जाए तो इनमें लाष्ट में कितने जीरो आएंगे मानलो ये संख्या है ये संख्या है इसमें गुणा करें तो हमारे लाष्ट में कितने जीरो आएंगे तो ग्यारा में भाई क्या दो मिल सकते हैं या पांच मिल सकते हैं आप बोलोगे नहीं तो ग्यारा से हमें कोई मतलब नहीं नौ में क्या दो मिल सकते हैं पांच मिल सकते हैं आप बोलोगे नहीं तो नौ से भी कोई मतलब नहीं साथ में दो मिल सकते हैं पांच मिल सकते हैं नहीं तो पांच दूनी दस एक दो मिल गया एक पांच मिल गया तो पांच दूनी दस और दस में कितने जीरो है लास्ट में तो दस में एक जीरो है दस में कितने जीरो है तो दस में लास्ट में कितने जीरो एक जीरो तो इन सब का गुणा किया जाए तो लास्ट में कितनी जीरो आएंगे आप बोलोगे सर जी इन सब का गुणा किया जाए तो लास्ट में एक जीरू आएगा आजाओ अब यहां देखें हम लोग इस वाली कुश्चन में इसमें देखें कितने जीरू आएंगे अपने आप से चल लाई यह भाई वाई किलिर है भाई बहुत बढ़ी है इसमें देखो बात करें कितने जीरू आएंगे तो आप देखो 13 से हमें ना 2 मिल सकता है ना 5 मिल सकता है 13 से हमें 13 से हमें यह कहां से चल लाई भाई हाँ ठीक आ गया तो तेरह से हमें ना दो मिल सकता है ना पांच मिल सकता है यह चल क्यों रहा है भाई यह क्या है यह चल गया ठीक तो तेरह से ना दो मिल सकता है ना पांच तो तेरह से तो जीरो मिलेगा नहीं नौ से भी जीरो नहीं मिलेगा जीरो यह लोग देंगे अब यहां हम देखें पांच किते मिलेंगे तो पंद्रह में कितना पांच मिलेगा आप बोलोगे सर पंद्रह में एक बार पांच एक पांच यहां से 125 में कितने पांच मिलेंगे तो आप बोलोगे 125 में तीन बार पांच पांच गुणे पांच गुणे पांच हलाकि पंद्रह में तीन भी है लेकिन 3 से हमें कोई मतल हैं हमें ठूनने होते 2 और 5 यहां पे 2 कितने मिल जांगे तो यह आप बोलोगे 12 में 2 गुणे 2 Gुणे 3 लिखते हैं तो दो बार 2 मिल जांगे 3 से हमें कोई मतल ने तो अभी हां 5 की पावर किती हो गई तो 5 की पावर 1, 2, 3, 4 दो की पावर कितनी हो गए तो दो की पावर दो अब समिश्या है कि जीरो कितने आएंगे भीया चार आएंगे कि दो आएंगे तो बेटा दो की पावर जितनी हो और पांच की पावर जितनी हो उनमें जो पावर छोटी होती उतने ही बार जीरो आते हैं तो छोटी कौन सी पावर है? दो पावर छोटी है. चार बड़ा है और दो छोटा है. पावर की तुलना की जाती है. तो चार बड़ा है और कितना? दो छोटा है. तो जीरो की संक्या कितनी होगी? इसका अंसर कितना होगा? दो जीरो होगे. कितने जीरो होगे? इन सब का आप बोलोगे सर ठीक है इसमें 63 है तो 9 सते 63 नो और साथ आएंगे उसमें नो में ना दो होता है ना पांच होता है साथ में भी ना दो होता है ना पांच तो इसका कोई रॉल नहीं अब यहां 49 में सासते 49 इसमें भी ना एक भी दो मिल पाएगा ना पांच 24 में दो मिलेंगे कैसे मिलेंगे कितने मिलेंगे फैक्टर कर सकते हो वैसे नहीं समझ में आरा तो 2 से 12 दो से 6 तो 2 से फिर काटोगे तो 3 अब 3 से 3 एकम 3 इससे हमें मतलम नहीं होता तो 2-2 कितने Вार मिलेंगे 24 में, तो 2-2 3 मिलेंगे 35 में क्या मिलेगा बोलो, तो 35 में आप बोलो कि सरजी हमें 35 में 35 मिले, 5 सते 35, 7 कम 7 अब हमें यहां 7 से कोई मतलम नहीं है, तो 5 से मतलम है, तो 5 मिल जाएगा ऐसे ही चालिस में क्या मिलेगा तो आठपन चालिस चालिस में दो भी मिल जाएंगे पांच भी क्योंकि आठपन चालिस आठ में दो की गात तीन मिलेगा और पांच तो पांच तो पांच कितने हो गए ये बंद करो गेट गेट बंद करो तो कितने हो गए तो दो की पावर आपकी बन गए कितनी दो की पावर तीन हो दो की पावर तीन दो की पावर हो गए छे और पांच की पावर कितनी हो गए तो पांच की पावर आप बोलोगे सर तो इन में देखो छोटी कौन सी है तो इन में छोटी है, कौन सी? तो इन में छोटी पावर दो है, तो आप बोलोगे सर जी, आंसर इसका दो आएगा, इन सब का गुणा किया जाएगा, तो गुणन फल के अंत में कितने सेस बचेंग, कितने जीरो आएंगे, तो दो जीरो आएंगे. उम्मीद करते हैं, चीजें समझ में आ गई होंगी, ये चीज सौट में कर दिया करो, ठीक है, तो चीजें समझ में आ रही हो, आगे बलते हैं, ये, अब ये संख्या, नमबर ओफ, ये काफी संख्याएंगे, एक गुणे, दो गुणे, तीन गुणे, चार, डौ, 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 गुणा करना है, अब आप से पूछा जाएगा, कि लास्ट में गुणा में कितनी जीरो आएंगे, तो आप सोचोगे, सर जी, तो ढूनो, दो कितने आएंगे, पांच कितने आएंगे, तो मेरे भाई, ऐसे हम सुरू से लेके, अलतालिस तक दो और पांच ढूनेंगे, तो नहीं डून पाएंगे, बहुत टाइम लगेगा, आप बोलोगे, तो सर कह करो गया, करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे, आपके लिए कुछ ना कुछ सॉलिड बनाएंगे, आपको एक हम बात बताते हैं, बहुत सांधार, वो बात ये है, कि लगातार की जब संख्याएं हम कहें, कि पान सो तक, लगातार की संख्याएं लिखी हैं, कहां तक, पान सो तक, इसको हम यहां ना बताएं, इसके लिए नया पेज ले लेते हैं, क्योंकि यहां इन सवालों को करेंगे, मान लो, एक, एक, दो, तीन, चार, पांच, डोट, डोट, हम कह दें तुम पे, ज्यादा ले ले, दस हजार, दस हजार थोड़ा ज्यादा ही हो जाएगा, डर जाओगे तुम, पांच, एक हजार, हम ये पूछते हैं, कि इन में एक हजार तक लिखेंगे, संख्याएं, तो उनमें कितने साथ मिलेंगे, उनके खंड लिखेंगे, गुरम में हैं ये, तो इनमें कितनी साथ मिलेंगे, साथ की पावर कितनी होंगे में कितनी साथ मिलेंगे, साथ की पावर होंगे कितनी साथ की पावर होंगे, गात होंगे अभी हम साथ की गात बताते हैं कि कितनी साथ की गात होंगे तो आप कोगे सर जी बड़ा मुस्किल है डून पाना क्योंकि साथ में साथ होगा, चौदे में साथ होगा, एकिस में साथ होगा सर जी अटाइस में साथ होगा, पैतिस में साथ होगा सर जी उन्चास में तो दो बार साथ होगा कि उस साथ गुणे साथ तो सर जी ऐसे तो एक हजार तक तो डूने है तो सुबह वजे कोई नहीं उसके लिए एक मैथड होता है वो मैथड क्या है? वो ये मैथड है कि एक हजार में तुम साथ का भाग दे दो साथ डून रहे हो ना तो साथ का भाग दे दो साथ एकम साथ तीन बचगे हुए तीस सचोगो अठाइस दो बचगे हुए बीस साथ दूनी चौदा अब आगे संख्या नहीं तो चाहे कुछ बच जाए उससे कोई मतलम नहीं कितने वार भाग गया पूरा पूरा एक सो बियालिस बार तो एक सो ब्यालिस को यहां लिखा रहने दो और इ Design भी लिख लो फिर इसे एक सो ब्यालिस में फिर साथ का वाग दो साथ दूनी चौदा दो में नहीं जा रहा वाग तूटी बिन्दी फिर दो सेस बच गया तो सेस को गोली मार तो कोई मतलम नहीं ये बीस के बीस इदर उतार फिर साथ का वाग दो इसमें तो साथ दूनी चौदए छे बच गए छोड़ दो गोली मार दो अब दो बार गया तो दो यहां लिख दो अब साथ का वाग क्या दो में जाएगा तो नहीं जाएगा क्योंकि ये भाज जो है वो छोटा है समझ गए दो छोटा है तो साथ का वाग नहीं जाएगा तो यहीं से नोट कर लो दो दो चार चार दो छे और एक तो एक तो आप कह सकते हो कि सर जी एक दो तीन चार पांच छे डॉट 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 गुणा करे कितने तक एक हजार तक तो कुछ मैं कितने साथ की पाफ़ आएंगी जब उन फैक्टरस को तोड़ के लिखो गए तो साथ की पाफ़ कितनी लिखी जा सकती है तो वहां पे साथ की पाफ़ एक सो चॉंंसट लिखी जा सकती है बहुलोगे सर بات हजम नहीं हुई क्यों नहीं हुई इसलिए कि सर पता नहीं आपने किया सही है 164 आएगा भी की नहीं आएगा हमें कैसे पता कोई बात नहीं तुम्हें ऐसे पता कराएंगे एक गुड़ें दो गुड़ें तीन गुड़ें चार डॉट डॉट गुड़ें पच्चिस अब इस पच्चिस तक में हम साथ कहें साथ देखो तो पच्चिस में आप साथ का भाग दोगे जो तरीका हमने बताया उस तरीके से तो साथ तिया 21 जो बचेंगे उनसे सेश उनसे कोई मतलम नहीं ठीक है फिर साथ का वाग दोगे तो जा नहीं रहा आप बोलोगे साजी जाही नहीं रहा तो तीन बार गया तो यहां से एक गुड़ें दो गुड़ें तीन डौट डौट करोगे पच्चिस तक गुड़ा में तो उसमें किती साथ की पावर मिलेंगी आप बोलोगे साथ तीन लाओ अब हम प्रूब करादें साथ तीन कैसे कि अब पांच में नहीं मिलेगी छे में नहीं मिलेगी साथ में मिलेगी साथ में एक पावर मिलेगी फिर यहां जब चौदा लिखी जाएगी तो 14 में 7 मिलेगा फिर यहां जब 21 लिखा जाएगा तो उसमें भी 7 मिलेगा तो 7 की पावर किती हो जाएगी 3 तो किती पावर मिलेगी उम्मिद करते हैं चीज समझ में आ गई होगी क्या कि लगातार की संख्याएं हो वहां तक में तुमसे पूची जाए कि कोई संख्या कितनी बार आएगी कोई संख्या की पावर कितनी आएगी तो वो सबसे बड़ी वाली संख्या में इस तरह सिवाग देना है कैसे कि बड़ी वाले में पहले संख्या का बाग दो जो पूचा जाए कि ये कितनी वार आएगा जैसे साथ पूचा गया तो साथ का वाग हमने दिया जितनी वार पूरा पूरा गया यहां भी लिख दिया यहां भी फिर इसमें साथ का दिया जितनी वार पूरा पूरा गया वो यहां भी यहां भी फिर इसमें साथ का दिया जितनी वार गया वो यहां भी सबको जोड लिया हमें बता चल गई कि साथ की कितनी पावर आई गी एम आ राइट और रॉंग ठीक एक और बात लेते हैं हमने एक बात ली कि एक गुड़ें दो गुड़ें तीन गुड़ें चार मान लो सौ तक मैं कितनी तेन की गात तेन की गात और कितनी साथ की गात होगी यह हमने लिया एक दो तीन चार्ट डॉट डॉट सौ तक मैं तीन की गात कितनी होगी साथ की गात कितनी आप बोलोगे सरहाल निकाल लेंगे हम सौ में पहले तीन का बाग देंगे तैंतिस तीन इन यान बे तो तैंतिस बार जाएगा तो सर तैंतिस इदर लिख देंगे फिर तैंतिस में तीन का देंगे तो ग्यारा बार जाएगा ग्यारा इदर लिख देंगे फिर सर ग्यारा में तीन का जाएगे तीन बार जाएगा तीन इधर लिख लिख लिए फिर तीन में देंगे तो एक बार जाएगा तो एक बार लिख लिख कितना आ जाएगा 44, 4, 48 आप बो लोगे सर एक से दो तीन और ऐसे 100 तक गुड़ा करेंगे तो उसमें 3 की पावर 48 आएंगी सुरी तीन की पावर कितनी आएंगी 48 अब हम पूचें सौ तक में साथ की पावर कितनी आएंगी तो आप बोलोगे साथ साथ का वाग देते हैं साथ एकम साथ सच्चो को 28 चौदा फिर साथ का साथ दूनी 14 दो बार तो दो आप साथ का जाएगा नहीं तो 14 दो 16 आप बोलोगे साथ की पावर 16 आएंगे हमने ये पूचा आप से कि कौन कम आ रहे हैं कौन ज़्यादा तो आप बोलोगे साथ साथ की पावर कम आ रहे हैं 16 आ रहे हैं और 3 की पावर ज़्यादा आ रहे हैं अब हम एक-एक सवाल ऐसे ही कर देते हैं मुर्खता पोड़ा सुले ये कम काई आ रही अब कोगे सर जी इत्ता भी नहीं जानते हैं साथ बड़ी संक्या है तो साथ दूर दूर मिलेगी तो साथ की पावर कम आएंगी और तीन छोटी संक्या है सर जी तीन पास पास मिल जाएगी क्योंकि साथ तक जब हम लिखेंगे साथ ही तक लिखेंगे उतने में सर जी एक बार साथ मिलेगा और हमें तीन मिल जाएगे दो बार यहां और यहां बिलकुल बात तुम्हारी सही है यही हम बताना जाते कि लगातार की संख्याएं हो उनमें छोटी संख्या जादा बार मिलती है और बड़ी संख्या कम बार मिलती है बड़ी संख्या जो होती है वो कैसे मिलेगी कम बार मिलेगी कम बार कम पावर होगी उसकी और छोटी संख्या की पावर जादा होगी किसकी छ ज्यादा होगी ठीक है चलो पूरी फील्डिंग तयार है अब किर्किट मैच चालो होने जा रहा है सब पूरे फील्डर सेट कर लिए गए हैं ठीक है अब मैच की सुरुआत होगी पहला ये देखो अब यहीं पर आ जाओ लगातार की संक्याएं थी आपकी कौन कौन संक्याएं थी आप बोलोगे एक दो तीन डौट डौट कहां तक अर्टालिस तक इनका गोड़ा करोगे तो कितनी जीरो आएंगे? आप बोलोगे सर हम जानते हैं कि जीरो देने वाला फरमात्मा है अरे नहीं वहीं जीरो देने वाले आर वट हैं सरही? ये भी बात नहीं जिरो कौन देगा तो जिरो आपके पाँच देंगे और जिरो कौन देगा दो देगा कौन कौन जिरो देता है आप बोलोगे सर दो की पावर जितनी होंगी उनसे जिरो का आइडिया लेते हैं और पाँच की पावर कितनी है इनसे जिरो का आइडिया लेते है इनमें से जिसकी पावर कम आती है उतने जीरो होते हैं सर जी तो आप बताओ कि इनमें दो की पावर कम आएगी कि पावर कम आएगी आप बोलोगे सर पावर दूर दूर मिलेगा तो पावर कम होंगी तो हमें जीरो कौन देता है जिसकी पावर कम होती है उतने ही जिरो आते इन दोनों में दो और पाँच में जिसकी पावर कम होती है उतने ही जिरो होते गुलन फलकेंट में तो पाँच देखें पाँच पे कितनी पावर होंगी तो कैसे देखोगे अब आप जानते हो 48 में बाग दो कितने का पाँच का तो पाँच निम पैटालिस तो नो बार फिर पाँच का बाग दो तो पाँच एकम पाँच जो सेस बचता उसका कुछ नहीं जितने बार बाग जाए वो इदर लिखा जाते है तो आप बोलोगे सर्जी नो एक दस तो पाँच की पावर दस आएंगी तो इनका जब गुणा किया जाएगा तो गुणन फल में कितनी जीरो होंगी तो आप बोलोगे सर्जी इसमें दस जीरो होंगी हमारा आंसर दस होगा किलियर है कितनी जीरो होंगी तो आप बोलोगे सर्जी दस जीरो होंगी इनका गुणा किया जाएगा तो उसके पीछे दस जीरो रखी होंगी जब गुणा करोगे तो पीछे कितनी जीरो रखी होंगी तो आप बोलोगे सर्जी दस जीरो रखी होंगी दस और आगे कुछ संख्या रखी होगी दस जिरू रखी होगी आगे कुछ संख्या होगी आगे क्या होगा आगे कुछ संख्या होगी और उसमें दस जिरू होगी आगे यहां कोई नंबर होगी पीछे दस जिरू रखी हो उम्मीद करते हैं चीज़ें समझ पाए होंगे आजाओ इस सवाल को करके देखें एक गुड़े दो गुड़े तीन डौट डौट दो सो दस इसमें कितने गुड़न पल में कितने जीरो होंगे तो आप बोलों कि सर अब तो आसान है 210 में 5 का वाग देते हैं क्योंकि 2 वाले तो जादा मिलेंगे 5 वाले कम मिलेंगे तो 5 का वाग देते हैं तो 5 को 25 दूनी 10 तो 42 आगे 5 से करो तो 8 तो ये 8 हो गए 5 से करो तो 5 एकम 5 तो ये 1 हो गए सेस ना लिख देना भूलना जाना यहां ध्यान रखना, पांच एकम पांच तुम तीन लिख दो, ना पांच एकम पांच तो एक लिखा जाए। तो बियालिस आठ पचास और एक एक याउन तो आपका अंसर क्या होगा एक याउन अब ये कुश्चन नमबर आपका हो गया इसका दूसरा और ये हो गया पहला ये दूसरा हो गया अब आती ये बात इसमें गुरू जी इसमें कितने जीरो होंगे एक तीन पाँच इनके गुलन फल कहां तक किया गया पच्चन बे तक तो इसके गुलन फल में कितने जीरो होंगे बहुत लोग फड़ पड़ा रहे होंगे कह रहे होंगे सर जी अभी हाल बताए दे रहे हम कितने जीरो होंगे हाल रखेंगे हाल 95 पाँच का बाग 19 पना 95 बाबु जी ये सब कुछ गलत ध्यान से देखिए ध्यान से देखिए है ध्यान से देखिए क्या ध्यान से देखना है कि एक तीन पाँच लगादार की नहीं है एक एक छोड़ के हैं और इसमें छूट कौन से गई तो आप बोलोगे सर जी दो चार चे ये छूट गई एक तीन पाँच साथ आएगी नौ आएगी दो चार छे आठ दस ये सब छूट जाएगी आप बोलोगे सर सम्भाली छूट जाएगी सिर्फ बिसम्भाली आएगी बाबु जी जब सम्भाली छूट जाएगी और दो हमें देने वाला कौन है जिससे दो किस्से मिलती है तो आप बोलोगे सम्संक्याओं से मिलती है और सम एक भी होगी नहीं है तो दो की पावर यहां क्या हो जाएगी जीरो पाँच की पावर चाहे किती भी बनी रहे लेकिन दो की पावर जीरो है तो कम जीरो हो गई ना तो इसका अंसर क्या जाएगा इनके गुणन फल में कितने जीरो आएंगे सून आएंगे क्योंकि यहां से पाँच तो मिलेगा इस सवाल में पाँच की पावर तो बन जाएंगी लेकिन दो की पावर कोई नहीं होगी क्योंकि यहां पे समसंक्याओं में दो होता है और यहां कोई समसंक्या नहीं है अर्थात नंबर अब जीरो की संक्या क्या होगी? शून होगी मुझे लगता है चीज़ें समझ में आ रही होंगे अरे आ रही हैं तो फिर ततकाल तुरंट पर बाओ से अभी हाल हमारी सेशन को लाइक कर दू नए आयो तुरंट सब्सक्राइब कर लो और गंटे का निसान दबा दू तुम्हें लगता है कि कुछ लोगों का और बला करना चाहिए सेर भी मार दो वाल पटा पट ठीक अब अगले कुश्यन पर चलते हैं दो चार छे आठ डॉट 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 एक सो बीस एक सो बीस तक है अब आप सोच रहे होंगे इसमें कितने जीरो होंगे गुणा में दो चार छे आठ डॉट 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 एक सो बीस कुछ बच्चे हमें ग्यान दे रहे हैं सर जी हमें पांच ही नहीं है पांच कहां है दस कहां है पांच कहां है रो सर जी हमें तो समसंक्या है अरे उल्लू वसंतो पांच नहीं आ रहा लेकिन दस तो मिलेगा समसंक्या में आगे चलोगे तो दस मिलेगा दस में तो पांच बैठा होगा पंद्रे फिर नहीं मिलेगा मान लिया पंद्रे नहीं मिलेगा तो बीस तो आगे बैठा होगा उसमें तो पांच है तो तुम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि इसमें जीरो आएंगी क्योंकि इसमें दो भी मिलेंगे और पांच भी मिलेंगे मानगे तो अब आप ये सोच रहे होंगे सर समिस्या हमारे पास ये है क्या कि तो फिर कैसे निकाले इसमें वैसे ही निकालो जैसे निकालते हो 120 है पांच ढूनते हो पांच काई पाँच दूर दूर मिलेगा तो पाँच कम आएंगे तो पाँच तूनो पाँच का तो 24 यहाँ 24 लिख दो पिर पाँच से तो पंचो को 20 यहाँ 4 लिख दो तो यह कितने हो गए 24 चार 28 कुछ बेटा बेटी कहेंगे कि 28 अर 28 उत्तर आगया ऐसे नाचने लगेंगे, लेकिन बाबु जी 28 नहीं आएगा, 28 तो तब आता जब एक, दो, तीन, चार, पाँच लगातार होते 120 तक, यहां एक एक छोड़ के है, दो दो का अंतर है इसमें, तो 28 तो आपने उसी तरीके से निकाल लिया, ठीक, अब जितने का अंतर हुआ करें, उतने का भाग दे दो, दो-दो का अंतर है, दो का भाग दे देंगे, तो कितना आजाएगा आपका, 14 तो इनके गुड़न फल में कितने जीरो होंगे, तो आप बोलेंगे सर, 14 जीरो होंगे, इस तरह से आप निकालेंगे, इनके गुड़न फल में कितने जीरो होंगे, तो आप बोलेंगे सर 14 जीरो होंगे, इस तरह से आप गुड़न फल के अंत में जीरो की संक्या निकालेंगे, चीजें किलियर हो रही है, आगे बढ़ते हैं, ये कुश्चन है, अब बड़ी एड़क है, आप सोच रहे होंगे सर क्या एड़क है, देखो एड़क ही है, लगातार तो है नहीं, लगातार तो यहां है नहीं, आपको असर लगाई तार तो है, दो है, तीन है, चार है, डौट डौट चौरासी तक, अरे मूरको, एक से कहां है, एक से, प्रारम में से कहां है, यदि सुरू एक से होता, कहां से सुरू होता, एक गुड़े, दो गुड़े, ती डोट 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 गुरें 12 गुरें 13 गुरें 14 यहां 11 गुरें 12 ऐसा होता इतना और जुड़ा होता तो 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 तुम ऐसा कह सकते थे कैसा कि सर जी सुरू से है एक सो चौरासी तक और एक सो चौरासी के लिए सर जी पांच का निकाल लो एक सो चौरासी नहीं बिटा उनली चौरासी तो पांच से निकाल लो काई पांच दूर दूर मिलेगा सर जी तो हम निकाल लेते, पांचे कम पांच, पांचे कसी, सोले हैं, फिर पांच से तो पांच तीया पंदर हैं, तो तीन, तो उननिस, अब तीन में जाएगा नहीं तो या उननिस, तो हमारा एक से सुरू होता 5, 44 किुर में तो आप बोलते सर 19 जिरो होते हैं, लेकिन यहां 11 से तक तो है नहीं है, 12 से शुरू है, तो यह 11 तक का तो यह हमने जोड़ दिया, यहां से यहां तक का यह, यह तो हमने जोड़ा है इतना, तो आप बोलोगे सर जी फिर क्या करें, फिर ऐसा करो कि जितना तुमने जोड़ा है, कितना जोड़ा, 11 तक का, इसमें देख लो किते 5 हैं, 5 दूनी, 10, 2, फिर देखो, 5 का 2 में जाएगा नहीं, तो इतने में कितने थे, इतने में आप बोलोगे सर, 2 पांच थे यहां तक, तो आप बोलोगे सर सत्रा, तो बारा से गुणा करोगे, और चौरासी तक में तो कितने जीरो होंगे, तो आपके सत्रा जीरो होंगे, कितने जीरो होंगे आपके, तो आप बोलोगे सर सत्रा जीरो होंगे, किलियर हैं, लिखने में ना जाया, अगरो कि लिखते हैं, दूर दू लिक देता हो मैं उन लोगों की तरह नहीं हूंfire रफ कर दें लिक दें पिर रफ कर दें देखने में लगए इत्या छोटा कुतर है ऐसा कुछ नहीं अब आ जाओ अपने कुशिन की बात इस वाले कुश्चिन पर इसको सॉल्व करते है तो इसमें कितने हैं पांसो बारा से ग्यारा सो बीस तुम सुरू से एक से मानो ग्यारा सो बीस तक तो कितने आ जाएंगे ग्यारा सो बीस तक मानो एक से तो पांस से पांस दूनी दस पांच दूनी दस पंचो को बीस दोसो चौबिस हो गए फिर पांच से पंचो को बीस कितने हुए पंचो को बीस फिर चवालिस हुए फिर पांच से तो पनी एठ चालिस तो आठ हुए फिर पांच से पांच एकम पांच तो कितना हुआ एक हुआ ठीक है, तो कितने हो गए यहां से तो यहां से हो गए आठ, आठ, सोला, एक, सत्रा यहां चार, दो, छे, एक, साथ यहां कितने हुए, दो तो यहां तक में एक से लेके होता 1120 तक तो कितने आ जाते पांच तो पांच, दो, सो, ससत्तर आ जाते लेकिन यहां से एक से पहले वाले यह पांच सो वारा से पहले किते रहे होंगे तो पांच सो ग्यारा में देखो किते रहे होंगे उसमें पांच से पांच एकम पांच पांच दूनी दस एक सो दो पांच से फिर पांच दूनी दस तो बीस फिर पांस से पंचों को 20 तो 4 तो आप बोलोगे सर 126 रहे होंगे सुरू से लेके यहां से तो 270 में से 126 आप गटा दोगे तो किते वचे एक पांच एक तो आपके इनके गुलन फल में कितने जीरो आएंगे इन संक्याओं का गुडा करोगे तो लाश्ट में आपके 151 जीरो आएंगे कितने जीरो होंगे? 151 जीरो होंगे उम्मीद करते हैं बाते हमारी आपके दिमाग में आ रही होंगे आगे बढ़ते हैं यह आ गया फैक्टोरियल 47 में सुन्यों की संक्याओं गयात करो कितना है? फैक्टोरियल 47 है इसमें सुन्यों की संक्या сам कितने सुन्होंगे? अजीर बात है सर जी यह तो हम ने कब सुनों नहीं है यह फैक्टोरियल का लिखो हम तो या को चार तो 71 पढ़ रहे बाभू जी यह चार तो 71 नहीं है यह तुमारा फैक्टोरियल है फैक्टोरियल जैसे हम लिख दें फैक्टोरियल पांच ऐसे लिखा जाता है तो इसको ऐसे कहेंगे एक गुड़ें, दो गुड़ें, तीन गुड़ें, चार गुड़ें, पांच, पांच तक गुड़ें कुछ लोग इसको फैक्टोरियल को पांच को ऐसे भी लिख देते हैं, ये दोनों निसान होते हैं ऐसे लिग दो ये वाला निसान लगा दो और चाहिए ये वाला निसान लगा दो दोनों निसान फैक्टोरियल के होते हैं तो यहां फैक्टोरियल सैंतालिस है इसका मतलब क्या हुआ एक गुणां दो गुणां तीन गुणां डोट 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 कहां तक गुणां सैंतालिस तक अब कुश्यन आसान हो गया इसमें पूचा गया इनके गुणा करोगे यहां से 47 तक तो गुणान फल में कितने जीरो आएंगे हल आप कर देंगे 47 में 5 से 2 से काई नहीं चेक कर रहे क्योंकि तुम जानते हो 5 बड़ा यह कमबार मिलेगा हमें कमबार देखाना होता 2 और 5 में जो कमबार मिले तो 5 कमबार मिलेगा 5 नहीं 45 तो 9 लिख दो फिर 5 एक हम 5 तो एक लिख दो तो 9 एक 10 तो आपका अंसर कौन सा सही है C वाला अंसर सही है क्लियर है अगले कुश्यन पे आते हैं अब आपका यह है यह तो बड़ा बैंकर है इसको कैसे करें इसको कैसे करें हाँ बैंकर तो है भाई थोड़ा हम मानेंगे आपकी बात से सहमत है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इसको आप कर नहीं सकते तो कर सकते कैसे दोगो इसको 10 गुड़ें एक लिख सकते हो 20 को क्या लिख सकते हो 10 गुड़ें 2 लिख सकते हो ये तुम्हारा 10 है और ये 20 है ऐसे ही 30 को क्या लिख सकते हो 10 गुड़ें 3 लिख सकते हो डौट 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 ऐसे ही 80 को क्या लिख सकते हो 10 गुड़ें आप बोलोगे 8 लिख सकते हैं सर तो ये 10 दस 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 किते बार आठ बार गुणा में तो दस की पावर आठ और कोश्टक में गुणा में का बचो एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार डौट डौट कहां तक आठ तक यहां से तो तुम्हें पता ही है कि किते जीरो आएंगे दस की पावर एक होती है तो जीरो किते होते हैं उसमें एक ही आता है दस की पावर दो हो तो लाश्ट में किते जीरो आते हैं दो आते हैं तो यहां दस की पावर आठ है तो आठ जीरो तो यहां से बन जाएंगे किलियर है यहां देखें कितनी जीरो बनेंगे तो इसके लिए क्या करोगे आठ में बाग दोगे पांच का पांच एकम पांच तीन से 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 हमें कोई मतलम नहीं तो यहां पे एक ही बन पाएगा यहां से एक जीरो यहां से आठ जीरो तो आठ और एक नो बी वाला उप्सन सही है किलियर है आगे बढ़ते है इस कुश्चन पर आओ ये आपका देखो 21 से लेके कहां तक 60 तक लगा तार है इनके गुड़न फल में सून्यों की संक्या पूछिए आप बोलोगे सर ऐसा तो आप सिखा चुके हैं पहले क्या तुम्हारा दिया है 21 से लेके दिया क्या है 21 गुड़न 22 गुड़न 20 डौट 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 कहां तक गुड़न 69 गुड़न 60 इसमें कुछ हम जोड़ लें अपना कौन से एक गुड़न 2 गुड़न 3 डौट डौट गुड़न 20 हमें इतने के चाहिए इतने के ये तो हमने अपने खुड़े हैं कहें जोड़े हैं कि इनको जोड़ने से एक से लेके 60 तक सुरू का हो गया सुरू से लेके 60 तक का हो गया तो उसको निकालना हमें पता है 60 तक में पांच का बाग देंगे तो पांच से तो बारा यहां बारा रखोगे पिर पांच से बाग देंगे पांच दू नहीं दस यहां दो रखोगे तो सर जी बारा दो चौदा आएगा यहां तक एक से लेके साथ तक में पूरा अब बीस तक में कितने आएंगे पांच भाई तो बीस तक में देखें तो पंचो को बीस चार आएंगे सर चार में जाएगा नहीं तो चौदा पूरे में किते आएंगे यहां से यहां तक में चौदा आए चौदा आए यहां तक किते थे चार यहां तक कि किते थे चार तो चौदा में से चार घटाओ तो 21 से लेके 60 तक में किते बचे 10 बचे तो यही 10 आपका आंसर है तो C वाला आपका आंसर हो जाएगा कितना आंसर हो जाएगा C वाला चीज़ें समझ में आ रही होंगी आगे बढ़ते हैं ये दिया क्या दस की पावर एक, गुर्ण दस की पावर दो, गुर्ण दस की पावर तीन और डौट डौट दस की पावर दस इनके गुर्ण फल में कितने जीरो आएंगे सर ये बताओ आप ये जानते हैं कि गुर्ण में गातें जुड़ती है यदि सबके आधार आधार ये हैं दस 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 आधार समान हो तो गुणा में गातें जुड़ती हैं तो दस की पावर एक प्लस दस की पावर दो दस की पावर तीन चार डोट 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 दस की पावर दस तो दस की पावर कितनी हो जाएगी आपको इन सब को सर जि जोड लो तो ये N तक की प्राकृतिक संख्याओं का योग बन जाएगा हमने पढ़ाया था आपको 1 प्लैस 2 प्लैस 3 प्लैस 4 डोट डोट कहां तक N तक की संख्याओं को जोडना हो प्राकृतिक संख्याओं को तो formula क्या होता N, N प्लस 1 और Y 2 तो यहां पर क्या करोगे 10, N की जगए 10, 10 प्लस 1 बटे 2 तो 10 की power कितना आ गया, यह काट दो 5 यह 10 एक 11 पचे, 55 10 की power कितने आ गया, 55 आ गया हमने पिछले सवाल में आपको बता है, 10 पे power 1 हो तो last में 0, 1 आता है, 10 पे power 2 हो तो last में 0, 2 आता है तो यहां 10 पे power 55 है, तो last में 0 कितने आएंगे इसमें तो आप बोलोगे, sir, 55 आएंगे तो B वाला option आपका सही जाएगा किलियर है, आगे बढ़ते है यह अपना question है एक तीन पांस साथ नो डॉट डॉट निन्ने आन्वे गुड़ें 101, इनके गुड़न फल में कितने जीरो होंगे आप बोलोगे, sir, कितने जीरोंगे 101 में पांच का बाग दें महा मूर्क हो, जए 101 में पांच का बाग दे रहे हो तो कैसे हो? आप बोलोगे, महा मूर्क महा मूर्क कब हो? यदि तुम 101 में कितने का बाग देने लगे? पांच में क्योंकि यहां पर पाँच तो मिलेंगे लेकिन दो नहीं मिलेगा कहीं पाँच की तो पावर कुछ बनेगी कुछ बनेगी लेकिन दो की पावर जीरो रहेगी दो कहीं नहीं मिलेगा जिसकी पावर इनमें कम होती है कम कौन है जीरो तो इसमें सुन्यों की संक्या कितनी होगी आपकी जीरो होगी तो आंसर आपका डी सही है कौन सह सही है डी तो ये आप ये पता कर पा रहे हैं कि गुणन फल के अंत में सुन कितनी होगी ये ग्याद कर पा रहे है ये कुश्चन जो दिया है ये बताओ तो जाने हैं होम बर्क के लिए कुश्चन है ये कुश्चन दिया है इसमें हम जानना चाहते हैं गुणन फलकेंद में कितने सून होंगे इसका आंसर निकाल के आप हमें कमेंट करिये हम देखते हैं कि कितने लोगों के आंसर सही है ज़िए आपके आंसर सही आते हैं निश्चत तोर पे मुझे बहुत कुसी होगी मुझे लगेगा कि मैंने इतनी मेयनत की, इतना समय दिया मेयनत की, तो उसका कुछ रिजल्ट आया, आपको कुछ सिखा पाया मुझे लगेगा कि मेरी मेयनत स्वार्थ हो गए ठीक है इसी के साथ ये टॉपिक याँ पे ओवर होता है अब हम अगली क्लास में जो कुश्चन कराने वाले हैं वो कुश्चन्स हैं क्योंकि हमने बताया था संक्या पद्दिती में आठ प्रकार के प्रिश्चन दे तो इनमें हमने साथ प्रकार के प्रिश्चन पढ़ा दिये आठ्वा जो था बिविद बनाया था बिविद बाला मिसलैनियस उसमें हम वो कुश्चन देखेंगे जो ऐसे सी जीडी में आते हैं लेकिन इन टाइपों में हमने कवर नहीं कर पाई है ठीक है तो बिविद की कलास हम कल लेके आएंगे तब तक के लिए हमें बिदा दीजिए हम चलते हैं दोस्तों लेकिन आप लोग मन से पूरे मनोयोक से पढ़ते रही है इसी तरह निश्यत तोर पे आपका जीडी एक्जाम किलियर होगा खुसकबरी तो मिल ये भी रही है कि आगे पुलिस की वी वेकैंसी आ रही है तो जीडी और पुलिस यानि कि कहीं न कहीं इसी तरह से मेनद करते रहेंगे जुड़े रहेंगे लगे रहेंगे दोस्तों इसी के साथ नवस्कार जैहिंदा